जगादरी के बुढिया सराई कलोनी में जिला कलेक्टर मुकल कुमार जी ने कलोनी में हो रही गतिविद्यों का जाइजा लिया सरकार ने जब से लोकडाउन का एलान किया है उसे दिन से जगादरी के बुढिया सराई कलोनी में रोजाना प्रति दिन 800 से अधिक जरूरत मन्द बेच सहारा लोगों के लिए भोजन बन रहा है भोजन बनाने के इस कारे में जागरीती फाउंडीशन कलोनी वास्यों को जरूरत का सभी समान मुहया करवा रहा है जिला कलेक्टर मुकल कुमार ने कलोनी में हो रही सभी कतिविद्यों को बारीकी से देखा और कलोनी वास्यों की परशन्चा भी की जिला कलेक्टर का कहना है कि आप इस महमारी के चलते देश की प्रती बहुती एहम भूमी का निभा रहे हो कलोनी में मास्क बनाने का कारे भी बड़े जोरो शोरो से चल रहा है कलेक्चर महोदे ने मास्क की गुनवता को भी बड़ी बारीकी से जाजा और मास्क बनाने वाली सभी बेहनों का मनोबल बड़ाया और उनकी तारिफ भी की कॉलोनी के सबी महलाएं जागरीती संस्थान के साथ मिलकर मास्क बनाने का कारे कर रही है उन्होंने अभी तक 8000 मास्क त्यार कर दिये हैं और उनका कहना है कि उन्हें अभी और 10,000 से अधिक मास्क बनाने का कारे करना है ताकि मास्क जरूरतमन लोगों तक पहुंचाए जा सक कलोनी की महलाओं ने कुछ मास्क के पैकेट कलेक्टर महादे को भी दिये, मास्क बनाने के इस कारे में दीना चारू सुमन, शशी पूजा अपना बढ़ चर्कर योगदान दे रही है, कलेक्टर महादे ने कलोनी में बन रहे भोजन की गुनवता की भी जाच की और भोजन बन आधिमी माननी गोतम गर्ग जी सुरेंद्र शर्मा चिराग अरोडा राजन चाहनी राकेश अरोडा विशाल कुमार जी भी मौजूर थे जगाद्रे से हर्ष रानकी रिपोर्ट